हेलो गाइस तो कैसे आप सब असलाम वालेकुम शिब्बू की किछन में आपका स्वागत है तो चलिए गाइस आल हम लेके आए हैं आपके लिए स्पेशल सी रेसिपी जो बहुत ही मज़ेदार डिश है तो इस डिश को बनाने के लिए जो इंगेडेंस लगीगे वो हम आपको लाइन वाइस बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज के रेसिपी के साथ जो है चिकन कॉर्मा जिसके इंगेडेंस यह हैं सबसे पहले हम एक बोल लेंगे उसमें हम दही एट करेंगे इसमें धनिया पॉडर एट करेंगे और फिर कशमीरी पॉड़र और रेट चिली पॉड़र एक चमज एड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है अब अब हम एक चमज गी एड़ करेंगे और अब इसमें 10-12 काजु एड़ करेंगे और इसको एक नेट अच्छे से भूल लेंगे इसमें और अइड करेंगे ओए थोड़ा जादा ही एड करेंगे क्योंकि कोदमी के लिए जो है जादा लगता है इसलिए अब हम इसमें खड़े मसाली मतलब तेज पत्ता लॉंग काली मिर्च इलाइची बड़ी इलाइची दाल और जावित्री का पूल एड करेंगे अब हम एक किलो चिकन एड करेंगे और अब हम इसमें दही एड करेंगे अद्रक रशन का पेस्ट एक एक चम्मच एड करेंगे और अब हम जो पेस्ट तयार किया था हमने वह एड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च एड करेंगे और थोड़े से अद्रक के लच्छे और स्वाद अनुसार नमग और अब हम इसको अच्छी कर एक से मिक्स कर लेंगे और दस मिनिट के लिए जो है इसको अच्छे से पकते रखेंगे अच्छे से जो हमने मिक्स कर लिया है तो मिलते हैं दस मिनिट के बाद अब हमने जी में जो काजू साय किये पे वह एड करेंगे अब हमने यहां पे तीन प्यास को पहले ही प्राइ कर लिया था वह हम मिक्सी में एड़ करेंगे और इसका अच्छा पाइन पेस्ट बना लेना है तो गाइस दस मिनिट हो चुके है और इन दस मिनिटों में हमने एक से दो बार चमल भी चलाया था ताके चिकन जलेना माशारला बहुत ही बैटरिन खुजबू आ रही है अभी से ही अब हम यहां पे काजू और प्राइट प्यास का जो पेस्ट बनाया था मिक्सी में वह एड़ करेंगे एक चमज घी एड़ करेंगे और एक चमज जीरा एड़ करेंगे जिस मिक्सी में हमने पेस्ट बनाया था काजू और फ्राइट प्यास का वही मिक्सी में हमने पानी थोड़ा सा एड़ किया है वही पानी इसमें एड़ किया है कोर्मे में और अब हम इसे दो मिनिट के लिए पकने देंगे तो गाइस दो मिनिट हो चुके है और अब हम इसमें केवा वाटर एड़ करेंगे आदा समच केवा वाटर से जो है वो कोर्मे का तेस्स अच्छा आता है अब हम इसमें अधर के लच्छे एड़ करेंगे और इसको एक मिनिट के लिए ऐसी पकते रखेंगे तो मिलते हैं एक मिनिट के बाद तो गाइस एक मिनिट हो चुका है माशाला बहुत ही भैतरीन खुशबू आ रही है कोर्मे की और कोर्मा भी जो है बनकर रेड़ी हो चुका है अब हम आपको सर्फ करके दिखाएंगे फ्लेम को जो है वो आप्स कर देंगे अब हमाइस चिकन कोर्मा बनकर रेड़ी हो चुका है अब हम आपको सर्फ करके दिखाएंगे कि इजी गाइस चिकन कॉर्मा बनकर रेडी हो चुका है आपको हमारी रेचिपी कैसी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें तब तक के लिए खुदा आपिस